संज्ञान आप और मैं तो नहीं लेंगे, सेंटर में बीजेपी की सरकार। और जिस तरह अगर आपको पता हो, छः महीने पहले से कश्मीर की फोर्स को पता था कि पाकिस्तान ने एक ऐसा संगठन बना लिया है जो कश्मीर में उत्पाद मचाएगा। उसके बावजूद कश्मीर में अगर उत्पाद मच रहा है, कश्मीरी पंडितों की टारगेट किलिंग करी जा रही है, और वो चीखम चिल्ली मचा रहे हैं, वो सरकार को गुहार लगा रहे हैं कि हमें बचाइए मोदी जी, हमें बचाइए। छोटे छोटे से बच्चे स्क्रीन पे आके गुहार लगा रहे हैं। और जिस तरह आप देखिए, सात आठ दिन में चार कश्मीरी पंडितों का नरसंहार कर दिया गया और सरकार खामोश बैठी है। तो सरकार से ये सवाल मैं आप ही के चैनल से करना चाहती हूँ कि अभी कश्मीरी फाइल आप लोगों ने देखी, कश्मीरी फाइल को बनाकर ये तो होए ऐसे खुश हो रहे थे जैसे मानो पूरे कश्मीर को इन्होंने निजात का रास्ता दिखा दिया हो। और विवेक अग्निहोत्री जिस तरह मोदी जी के बगलगीर हो रहे थे, पप्पियाँ झप्पियाँ पा रहे थे, तो ऐसा लग रहा था पूरे कश्मीरी का उत्थान जो है वो कश्मीरी फाइल से हो गया, अब कश्मीर में कुछ नहीं होगा, एक चींटी भी वहाँ नहीं मारी जाएगी। तो सवाल ये उठता है, कहाँ है वो कश्मीरी फाइल बनाने वाले? अगर कश्मीरी पंडितों के नाम पे कमाया, वो जो साढ़े तीन सौ करोड़ कमाया, क्या कश्मीरियों का उसमें हिस्सा नहीं बनना चाहिए? क्या आप सचमुच उस स्ट्रीम चैनल को जो पूरी की पूरी इसमें एक शो चला रहा था द कश्मीरी फाइल को लेकर, मोदी जी खुद इसको प्रमोट कर रहे थे, क्या उसी स्ट्रीम चैनल को कश्मीरी कश्मीरियों के ऊपर आगे नहीं आना चाहिए? वहाँ मुसलमानों की बात नहीं हो रही जनाब, वहाँ कश्मीरी पंडितों की बात हो रही है। और कमाल की बात यह है, जिस कश्मीरी पंडित पे आज तक बीजेपी पतंग उड़ाती आई है, चाहे आप 1990 देख लीजिए, उस वक्त भी कश्मीरी पंडित जो जुल्म का शिकार हुए थे, तब भी बीजेपी की सरकार थी, चाहे वो समर्थन से थी, और जगमोहन वहां पर जो गवर्नर थे वो भी बीजेपी के थे। और इस वक्त हालिया दौर में अब तो पूरी की पूरी पूर्ण बहुमत से बीजेपी की सरकार है और कश्मीरी परेशान है, कश्मीरी पंडित पलायन कर रहे हैं, चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, लेकिन ये लोग क्या कर रहे हैं, बीजेपी की सरकार स्ट्रीम चैनल पे उनका गला घोट रही है, स्ट्रीम चैनल पे दिखाने को तैयार नहीं कि कश्मीर में हो क्या रहा है। पूरे भारत को इस वक्त कश्मीर की आवाज के लिए आगे आना चाहिए और जितने मुमकिन हो, जो इतने साहिब हैसियत हो, उनको कश्मीर की तरफ जाना चाहिए और कश्मीरी पंडितों के साथ हाँ में हाँ मिलाना चाहिए। उनके साथ वो 22 दिन से प्रोटेस्ट कर रहे हैं और पुलिस उन पर लठ बजा रही है, तो वहां पर जाकर कश्मीरी पंडितों के लिए आवाज उठानी चाहिए, क्योंकि कश्मीर भारत का अटूट अंग है, सिर्फ लिखत में नहीं है, सिर्फ मीडिया में दिखाने के लिए नहीं है। इस वाली बात को समझना चाहिए कि वाकई कश्मीर हमारे भारत का अटूट अंग है। और इस वक्त कश्मीरी पंडित हमें पुकार रहे हैं, वहाँ के छोटे छोटे बच्चे मोदी जी के आगे हाथ जोड़े, मोदी जी हमें बचा लो, हमारे माँ बाप खतरे में, हमारे पिताजी जॉब करने जाते हैं, पता नहीं होता कि वो वापस आएंगे या नहीं आएंगे, हम कश्मीर को छोड़ना चाहते हैं। एयरपोर्ट पर वहां पर हैवी तौर पर कश्मीरी पंडित पहुंच चुके, तमाम के तमाम कश्मीरी पंडित कह रहे हैं हमें यहाँ नहीं रहना। मोदी जी हमेशा प्रचार में नजर आते हैं। आप देखिए भारत में ज्यादातर स्टेटें जल रही हैं, आप चाहे कर्नाटक को उठाकर देखिए, आप मध्य प्रदेश को उठाकर देखिए, आप राजस्थान को उठाकर देखिए, आप उत्तर प्रदेश को उठाकर देखिए और आप कश्मीर को उठाकर देखिए, मुझे अफसोस इस बात का है कि द कश्मीर फ़ाइल कश्मीरी पंडितों पे बनाई गई थी और जिस तरह पिक्चर हॉल में एक तरह का नरेटिव सेट करा गया था, आरएसएस के पूरे पूरे छोटे छोटे मिनी हेड ऑफ़िस बनाए गए थे, मुल्ला को काटो ये कर देंगे, पाकिस्तान के फ्री में वीज़ा दिए जा रहे थे, तो कहाँ है वो फर्जी देशभक्त? क्या ये कश्मीरी पंडित जो ओरिजिनल कश्मीरी पंडित हैं मर रहे हैं, क्या ये नजर नहीं आ रहे? कश्मीरी फाइल का भी विरोध कर रही है और जो कश्मीरी फाइल पे पतंग उड़ा रहे थे वो कश्मीरी पंडित पे तो उड़ा रहे थे, आज ओरिजिनल कश्मीरी मर रहा है, वो पुकार रहा है, वो मोदी जी को पुकार रहा है, वो स्ट्रीम चैनल को पुकार रहा है, वो भारत के संविधान को पुकार रहा है, वो हम लोगों को पुकार रहा है, जनता को पुकार रहा है कि आओ हमारी मदद को आओ, लेकिन वहाँ कोई मदद नहीं जा रही है। जब एक औरत अपना जिस्म बेचती है, यानी जब तवायफ जिस्म बेचती है तो नुकसान सिर्फ एक औरत का होता है, एक जिस्म का होता है। लेकिन यहाँ पर पेन गुलाम हो गया, यहाँ पर कलम गुलाम हो गया, यहाँ मीडिया गुलाम हो गया, यहाँ मीडिया जिस्म फरोशी पर उतर गया, यानी कि पूरा का पूरा संविधान को बेच के खा रहा, तो नुकसान पूरे भारत का है। जिस तरह नरेटिव सेट करा जा रहा है, हिंदू मुसलमान शिवलिंग ढूंढे जा रहे हैं, हनुमान चालीसिया का ड्रामा करा जा रहा है, तो जहाँ एक इंसान मरता है, चाहे वो हिंदू हो, चाहे मुसलमान, चाहे दलित, चाहे सिख, चाहे ईसाई, अगर एक इंसान भी किसी मुल्क में मारा जाता है और ख़ासकर वहाँ मारा जाता है जहाँ संविधान लागू होता है, वहाँ पूरी इंसानियत का कत्ल होता है। और कश्मीर में लगातार बैक टू बैक चार दिन में चार से ज़्यादा मर्डर हो चुके हैं। आप जो पथराव हो रहा है वो मुस्लिम समाज की तरफ से नहीं हो रहा, वो आरएसएस की तरफ से मुस्लिम समाज के ऊपर हो रहा है, जो नुपुर शर्मा के ऊपर एक प्रोटेस्ट कर रहे हैं। वहां पर मुस्लिम समाज जो है नुपुर को लेकर एक प्रोटेस्ट कर रही है। वहां पर जितने भी नफरती चिंटू हैं, जितनी नागपुर की नाजायज औलाद है, वो पत्थरबाजी कर रहे हैं। सवाल तो ये उठता है, सबसे पहला मेरा सवाल यही है, जब हम स्ट्रीम चैनल का बाइकआउट करते हैं, हम कहते हैं कि स्ट्रीम चैनल मत देखिए, तो फिर हम स्ट्रीम चैनल पर जाकर बैठते क्यों? मुस्लिम समाज जो स्ट्रीम चैनल पर जाता है और पैसे लेके जाता है, कोई पाँच हज़ार लेके जा रहा है, कोई छः हज़ार लेके जा रहा है, कोई मुल्ला जी बनकर जा रहा है, कोई पॉलिटिकल एनालिसिस बन के जा रहे हैं। और नुपुर शर्मा जिस तरह इस्लाम के खिलाफ बकवास करती है, जहर उगलती है और आराम से लोग बैठे देखते रहते हैं। सबसे पहला सवाल है, जब आप जाना बंद कर देंगे तो वहाँ नफरत फैलनी बंद हो जाएगी। दूसरी बात, नुपुर शर्मा जो है वो फेम होना चाहती है। बीजेपी में एक नया ट्रेंड चला है कि जिसको भी मशहूर होना है वो सिर्फ इस्लाम के खिलाफ बोलना शुरू कर दे, चाहे वो नरसिम्हा स्वरानंद हो, आप देखिए उसने भी इस्लाम के खिलाफ बोला, कितना पॉपुलर हो गया। उसके बाद ये नुपुर आई, जिनको इनके गली का कुत्ता नहीं जानता था, आज पूरी दुनिया इनको जान गई। जितने भी नफरती चिंटू हैं ये, जितने भी आरएसएस के दो दो कौड़ी के हैं वही आए। और बीजेपी ने स्टैंड क्लियर कर दिया। नुपुर शर्मा ने इस्लाम के खिलाफ बोलकर एक देखिए कि एक ये एक नेशनल प्रवक्ता है बीजेपी की, अगर ये स्ट्रीम चैनल पर बोल रही है तो ये जन्नाटेदार तमाचा दो दो रुपए पर कमेंट वाले पे कि देखो हम बीजेपी वाले दिवालिया हो गए, अब हम तुम्हें दो रुपए नहीं देंगे। जो नफरत का काम तुम करते हो वो हम बहुत ईमानदारी के साथ कर सकते हैं, हम भी इस्लाम के खिलाफ बोल सकते हैं, वो भी नेशनल टीवी पर। हम आ, किसी भी कोर्ट में जाकर हम कोई भी पिटीशन फाइल करते हैं, कोई भी केस फाइल करते हैं, कोर्ट हमसे क्या मांगता है या कोर्ट क्या देखता है? कोर्ट सबूत देखता है, कोर्ट गवाह देखता है, कोर्ट पूरा टाइम लेता है, पूरी रिसर्च चलती है, पूरे सर्वे चलते हैं, और एंड ऑफ द डे क्या होता है, कोर्ट कहता है हम आस्था पे फैसला दे रहे हैं। तो फिर क्या फायदा कि आप वहां पे जाते हैं जब आपको पता है एंड ऑफ द डे आस्था पे ही फैसला होना है। बाबरी मस्जिद इसकी खुली मिसाल है कि वहां पर आस्था के नाम पर फैसला दिया गया।
तो फिर ज्ञानवापी पे भी अगर आस्था के नाम पर फैसला आया तो मुसलमान ठगे जाएँगे। अगर मुसलमानों को पूरी उम्मीद है कि यहाँ पर आस्था के नाम पे नहीं, बाकायदा संवैधानिक तरीके से फैसला दिया जाएगा, तो मुसलमान कूद कूद कर जाकर कहें कि हाँ हमें संविधान पर यकीन है। मुसलमानों को अब संविधान पर यकीन नहीं रहा, क्योंकि बाबरी मस्जिद जो शहीद करी गई थी और बाबरी मस्जिद को जो राम मंदिर बनाया गया, उसमें बीजेपी का कोई कमाल नहीं, आरएसएस का कोई कमाल नहीं, शिवसेना का कोई कमाल नहीं, इनका सिर्फ तोड़ने में कमाल है, इन्होंने शहीद करी मस्जिद वो कमाल है। लेकिन वहाँ पर राम मंदिर को जो निर्माण करने का जो कमाल है वो हमारी जुडिशरी को जाता है। इन्होंने खुद कहा कि यहाँ पर ऐसा कोई भी अवशेष नहीं मिलता जो ये वाली बात दर्शाता हो कि यहाँ पर श्री राम पैदा हुए। लेकिन क्योंकि आस्था का मामला है और भारत की आस्था राम जी से जुड़ी हुई है, इसलिए हम यहाँ पर राम मंदिर बनाने की इजाज़त देते, साथ साथ बाबरी मस्जिद बनाने की भी इजाज़त देते। बाबरी मस्जिद जब शहीद हुई तो मुसलमान इसलिए चुप रहे कि वो चाहते थे कि भारत का माहौल ख़राब ना हो। ऑलरेडी बाबरी मस्जिद जब शहीद हुई थी तो हज़ारों नहीं लाखों की तादाद में भारत में दंगे के नाम पर मुसलमानों को काटा गया था। तो मुसलमानों ने सोचा कि एक मस्जिद को सेक्रीफाई अगर कर देते तो हो सकता है भारत में अमन अमान कायम रहे, लेकिन शायद यहाँ पर सबसे बड़ी भूल इसी समाज से हुई। उसका खमियाजा ये हुआ कि उत्तर प्रदेश के इलेक्शन में क्या नारा दिया गया, मथुरा काशी बाकी है। और जिस तरह ज्ञानवापी मस्जिद में ज़बरदस्ती एक फव्वारे को एक होड़ लग गई कि नहीं नहीं हम इसको शिवलिंग बनाएंगे, और ज्ञानवापी मस्जिद नहीं है, इनके रेडार पर, भक्तों के रेडार पर चालीस हजार मस्जिद हैं। और जिस तरह मोहन भागवत को लग रहा है कि आरएसएस रडार पे आ गए और आरएसएस का अस्तित्व खत्म हो रहा है और ये चिंटू इनका समझ नहीं रहे हैं, तो आप देखिए कि मोहन भागवत ने खुद कल कहा कि नहीं हर मस्जिद में शिवलिंग मत ढूंढो, यानी कि उन्होंने कुछ मस्जिद सेट करी थी, सिर्फ वहीं शिवलिंग ढूंढना था, लेकिन भक्तों गोबर भक्त हैं, उन्होंने कहा कि मस्जिद में ढूंढना, तो उनको लगा पूरे भारत की मस्जिद में ढूंढना है, हमें सुप्रीमो से ऑर्डर मिल गया है। अब मोहन भागवत आके कह रहे हैं कि हम सब मस्जिद में नहीं कह रहे थे, चुनिंदा मस्जिद में कह रहे थे मत ढूंढो। और मोहन भागवत का स्टेटमेंट देखिए कि क्या कहा उन्होंने, कहा कि भारत का मुसलमान भारतीय था, भारतीय है, हाँ इस्लाम भारतीय नहीं है, वो बाहर से आया, इसलिए मुसलमानों को टारगेट मत करो। जबकि आप देखिए कि जितने भी दो दो कौड़ी के संतरे हैं ये मुसलमानों को फ्री में वीजे दे रहे हैं, पाकिस्तान जा, पाकिस्तान जा, पाकिस्तान जा दे रहे हैं। तो जब खुद ही मोहन भागवत तुम्हारा सुप्रीमो कह रहा है कि मुसलमान भारतीय, तो फिर तुम वीज़ा पाकिस्तान का क्यों दे रहे हो? तो कहीं ना कहीं आरएसएस जो है वो भी गुम होती नजर आ रही है, आरएसएस बेनकाब होती नजर आ रही है। और आरएसएस के साथ जो साठ हजार संगठन जुड़ के आरएसएस के साथ काम कर रहे हैं वो भी कहीं ना पिछड़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो अब आरएसएस को लग रहा है कि ये जितने भी नफरती चिंटू हैं हमारे हाथ से निकल गए, अब ये पूरे भारत में उत्पात मचाएंगे। तो आरएसएस ये सोच रही है कि शायद हमारे कंट्रोल में होल्ड आ जाए, बीजेपी इनके हाथ से निकल गई, क्योंकि बीजेपी और आरएसएस एक ही थी। आरएसएस ने ही मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाया था कि ताकि सन दो हज़ार तेईस में भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित करा जाए। फिल्में जो होती है एंटरटेनमेंट का जरिया होता है। अब आप कोई भी फिल्म बना दे और उस पर टैक्स फ्री कर दे, सब फ्री कर दे, जबरदस्ती आप मुझे वो फिल्म दिखा देंगे? मेरा दिल नहीं कर रहा कश्मीरी पंडित को जाकर देखूं या मैं कश्मीरी फाइल को देखूं या पृथ्वीराज को देखूं, नहीं कर रहा मेरा मन। आप टैक्स फ्री करो या टिकट फ्री करो, मुझे नहीं देखना। मुझे पता है उस फिल्म को देख के सिर्फ भारत का माहौल खराब होगा। अभी आप देखिए पृथ्वीराज चौहान मूवी आ रही है, उसमें अज्ञानों अज्ञानियों का जो बादशाह है अक्षय कुमार, जिसने स्कूल की शक्ल नहीं देखी, वो खुद कह रहा है उसको पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं था, उसने हिस्ट्री कभी पढ़ी नहीं, उसका बाप जबरदस्ती उसको स्कूल में जाके एडमिशन कराता था और वो भाग जाता था। उसके बाद उसने कहा मैं मार्शल आर्ट में करना चाहता था और मैंने करा। बाद में उसका लक चल गया, हिंदुस्तान में उसको बंदर को लोगों ने देख लिया, कभी खिलाड़ी के नाम पे कूद रहा है, कभी अनाड़ी के नाम पे कूद रहा है, कभी समोसे में आलू ढूंढना है, कभी किसी में कुछ ढूंढना है। तो उस जाहिल ने सोचा कि मैं एक फिल्म बनाता हूँ और मोदी जी को खुश कर देता हूँ। तो हमारी फिल्म इंडस्ट्रीज की सबसे बदनसीबी ये रही कि चौदह के बाद ये सारे के सारे हरामखोर जो हैं वो मोदी भक्त हो गए, ये बीजेपी के प्रवक्ता हो गए। ये एंटरटेनमेंट के लिए कुछ नहीं कर रहे, ये पूरे भारत के माहौल खराब करने के लिए कर रहे हैं। सवाल ये उठता है, अक्षय कुमार अगर इतना बड़ा राष्ट्रवादी था तो तूने कनाडा की नेशनलिटी क्यों ली? और अब भी उसने परसों एक इंटरव्यू में कहा कि जब वो रिटायर हो जाएगा, यानी जब भारत की जनता उस पर लात मार देगी, उसकी फिल्में नहीं चलेंगी, तो वो कनाडा चला जाएगा। यानी कितना बड़ा नुकसान है हमारा कि तू हमारे भारत से कमाएगा, भारत के माहौल को ख़राब करेगा और रहेगा तू कनाडा में, तुझे सेफ लग रहा है कनाडा, तो उससे अच्छे तो अंग्रेज थे। अरे अंग्रेज अगर भारत को लूट कर गए, कुछ करके गए, भारत में कुछ यादगारें भी देकर गए हैं, चाहे वो पार्लियामेंट हाउस हो, चाहे जितने यहाँ पर जितनी भी यहाँ जुडिश इंडिया गेट हो, चाहे राष्ट्रपति भवन हो, अंग्रेज, चाहे लोहे का पुल हो, जितने भी अंग्रेज देकर गए, तो अंग्रेज लूटने के साथ साथ भारत को कुछ देकर गए। ये अक्षय कुमार क्या देकर जा रहा है आपको? सिर्फ नफरतें देके जा रहा है। और फिर ऊपर से जाकर मोदी जी के पास जाके सवाल करता है, मोदी जी आप आम चूस कर खाते हैं या काट कर खाते हैं? अभी तू पागल है, ये तो दो साल का बच्चा ही बता देगा कि चूसने वाला आम चूस के खाएंगे, काटने वाला काट के खाएंगे। तू मोदी जी से पूछ रहा है सवाल। तो जब तक इन जैसों के पिछवाड़े पे लात नहीं मारी जाएगी, इनको कनाडा नहीं भेजा जाएगा, यही होता रहेगा। फिल्म इंडस्ट्री अपना जो है एक पैटर्न चेंज कर चुकी है, वो टोटल के टोटल ऐसी मूवी बना रही है। अक्षय कुमार ने कहा कि आज तक इतिहास में मुगलों के बारे में पढ़ाया जाता था, तो अक्षय कुमार तेरे ज्ञान में बढ़ा दूं, तू एनसीईआरटी को जाकर ढूंढ गूगल पर, छठी सातवीं आठवीं में पैंतीस चैप्टर हैं हिस्ट्री के एनसीईआरटी में, उनमें मात्र तीन चैप्टरों में जो है मुगलों के बारे में, अदरवाइज सब जगह पृथ्वीराज चौहान के बारे में सबसे डिटेल में कि रानियां क्या यूज करती थी, किस तरह खुश रहती थी, किस तरह नहाती थी, किस तरह पोशाकें पहनती थी। तो ये आप मुद्दों से भटका रहे हैं। इनको पता है कि ज़्यादातर जो भक्त है वो अज्ञानी है, या कुछ भी कहेगा उस पर यकीन कर लेंगे, लेकिन इनके साथ कोई ना कोई तो ज्ञानी भी है ना।